बीजेपी सांसद dinesh lal yadav nirahua ने कहा कि राहुल गांधी जी को किसी के सरनेम को लेकर आपत्तिजनक बयान नहीं देना चाहिए। उनसे खास बातचीत की हमारे संवाददाता पीयूष तिवारी ने। देखिए।
राहुल गांधी ने मोदी सरनेम को लेकर आपत्तिजनक बयान दिया था, जिसके बाद उन पर मानहानि का केस हुआ, कोर्ट ने सजा दी, हालांकि जमानत मिली, जिसके बाद लगातार कार्रवाई हो रही है, उनकी सदस्यता चली गई, लेकिन कांग्रेस पार्टी लगातार इस रुख पर अडिग है और लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए बीजेपी सांसद दिनेश लाल निरहुआ जी हैं। सर, सदस्यता चली गई, लेकिन कांग्रेस पार्टी कह रही है ना राहुल गांधी डरे थे ना डरेंगे, तमाम तरीके की बयानबाजी हो रही है, प्रदर्शन हो रहे हैं। आप इस पूरे प्रकरण को किस तरीके से देख रहे हैं?
अ, मुझे लगता है कि इस देश में सर्वोपरि कानून है। कानून हर किसी के लिए समान है, चाहे वो राहुल गांधी जी हों या देश का कोई भी नागरिक हो, सबको कानून का पालन करना ही चाहिए। और जो भी आ, कानून का पालन नहीं करेगा तो फिर उसे सजा होगी ही, और वही हुआ उनके साथ।
सर, चूंकि लोकसभा के चुनाव भी नज़दीक हैं, भारतीय जनता पार्टी की किस तरीके से तैयारी है, क्योंकि आज भी जो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा, खासतौर पे ओबीसी के तमाम सांसदों के साथ बैठक करेंगे, रणनीति बनाई जाएगी, बीजेपी किस तरीके से तैयार है 2024 के लिए?
मुझे लगता है कि ये एक दिन में कोई तैयारी नहीं होती है। <clears throat> जब पाँच साल के लिए जनता चुनती है तो आप क्या करते हैं आ, समाज के लिए, देश के लिए, वो मायने रखता है। और मोदी जी की सरकार में जो भी हुआ है वो पूरा देश जानता है, देश के लोग जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है। तो जो हम लोगों ने किया है उसी के दम पे फिर जीतेंगे।
सर, विपक्षी दल लगातार एक दूसरे को एकजुट करने में लगे हुए हैं, खासतौर पे जो समान विचारधारा के विपक्षी दल है, आपको लगता है कि इससे बीजेपी को चुनौती मिलेगी 2024 में?
नहीं मिलेगी। उसका कारण यह है कि पूरा देश ये जानता है कि जो लोग भ्रष्टाचार किए थे और अब उनको सजा हो रही है, आ, उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है, तो वो एकजुट हो रहे हैं कि उससे बच पाएँ। पर देश पूरा जानता है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि सारे जो भ्रष्टाचारी एक साथ मिल भी गए तो जो व्यक्ति देश के लिए काम कर रहे हैं उनको चुनौती नहीं दे पाएंगे।
सर, चूंकि आपने भी आ, समाजवादी पार्टी के किले में भेद किया है, अभी एक बार फिर से रामपुर की अगर हम बात करें, कहा जाता रहा है कि वो समाजवादी पार्टी का वो भी गढ़ रहा है। स्वार सीट की बात करें, उपचुनाव होने वाले हैं, चुनाव आयोग ने आज तारीखों का ऐलान कर दिया है। अब्दुल्ला आजम की विधायकी वहां से गई थी, सदस्यता गई थी। आपको क्या लगता है किस तरीके की जो तैयारी है खास खास करके स्वार विधानसभा को लेकर बीजेपी की?
मुझे लगता है कि हर जगह लोग ये जान चुके हैं कि कौन सा किसका गढ़ है, कौन सा किसका गढ़ नहीं है, उससे फर्क नहीं पड़ता है। जनता को चाहिए कि उसके लिए अच्छा काम हो। और आपने देखा है आजमगढ़, वो भी पहले कहा जाता था कि सपा का गढ़ है, पर हम लोग जीते वहाँ। तो निश्चित रूप से ये जो चुनाव हो रहा है उसमें भी बीजेपी जीतेगी।
धन्यवाद सर। ये थे हमारे साथ बीजेपी सांसद दिनेश लाल निरहुआ जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि स्वार विधानसभा को लेकर उपचुनाव हो रहा है, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी ही वहां जीतेगी। वीडियो जर्नलिस्ट राम त्रिपाठी के साथ पीयूष तिवारी, नई Delhi.